बॉडी कैविटी के बारे में देखेंगे। बॉडी कैविटी को हम लोग स्टडी करेंगे ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल में। बॉडी कैविटी को हम लोग Coelom बोलते हैं। तो ये जो बॉडी कैविटी किसके किसके बीच में प्रेजेंट होता है, ये एलिमेंट्री कैनाल हो गया और ये बॉडी वॉल हो गया। ये दोनों के बीच में जो स्पेस होता है उसी को हम लोग बॉडी कैविटी बोलते हैं। अब हम देखेंगे कि जो ये ट्रिप्लोब्लास्टिक है प्लेटीहेलमिन्थीस से कॉर्डेटा तक होता है, क्योंकि तीन फाइलम ब्लास्ट हो गया तो प्लेटीहेलमिन्थीस से कॉर्डेटा तक बचा। तो हम देखेंगे कि किस फाइलम में किस टाइप का बॉडी कैविटी होता है। तो पहला हो गया एसिलोमेट। एसिलोमेट में क्या होगा, कोई भी बॉडी कैविटी नहीं होगा, मतलब कि तीनों लेयर प्रेजेंट होंगे, तीनों लेयर प्रेजेंट होंगे क्योंकि ट्रिप्लोब्लास्टिक है और यहाँ पर कोई भी स्पेस नहीं होगा। और सीडोसिलोमेट्स में नाम से ही पता चल रहा है कि यहाँ पर जो बॉडी कैविटी है वो, वो ट्रू नहीं है। तो यहाँ पे आ, मतलब कि ये झूठा हमें बॉडी कैविटी दिख रहा है, मतलब कि यहाँ पर क्या होता है कि जो मेसोडर्म होता है वो पाउच के फॉर्म में प्रेजेंट हो जाता है, और जब ये पाउच के फॉर्म में प्रेजेंट हो जाएगा तो यहाँ पे जो ये स्पेस हमें दिखेंगे पाउच के बगल में, ये स्पेस, ये, ये क्या होगा, ये बॉडी कैविटी की तरह हमें दिखेंगे। तो इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं, सीडोसिलोमेट। अब सिलोमेट में क्या होगा कि ये ट्रू बॉडी कैविटी है, तो यहाँ पर क्या होगा, जो मेसोडर्म होगा वो क्या होगा, कुछ मेसोडर्म जो है एक्टोडर्म पे, पे जाके लग जाएंगे, चपक जाएंगे, और कुछ इंडोडर्म पे जाके चपक जाएंगे। अगर आप डायग्राम देखेंगे तो एक रेड कलर आपको एक्टोडर्म से चिपका हुआ दिखेगा, एक रेड कलर जो है इंडोडर्म से चिपका हुआ दिखेगा। तो उसको हम क्या बोलेंगे, सिलोमेट बोलेंगे। और सिलोमेट कहाँ से कहाँ तक होगा, एनिलिडा से कॉर्डेटा। अब इसको याद करना काफ़ी आसान है। देखिए आपको सुनना है क्या बॉडी कैविटी आया, ठीक है, Coelom आया, तो आपके दिमाग में क्या आएगा, अच्छा Coelom में एक झूठा Coelom था, सीडोसिलोमेट। तो को, कोई भी अगर झूठा होता है, झूठ बोलता है, तो उससे हम लोग आस्क करते हैं कि यार तुम झूठ बोल रहे थे। तो आस्क, आस्क से क्या हो गया, एस्केलमिन्थीस। अब इसमें अगर प्लस वन कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, एनिलिडा मिल जाएगा। तो एनिलिडा से कॉर्डेटा तक हो जाएगा। अगर यहाँ पे हम माइनस कर देंगे वन तो ये क्या हो जाएगा, प्लेटीहेलमिन्थीस। क्योंकि यहाँ पे हम लोग ट्रिप्लोब्लास्टिक की बात कर रहे हैं तो प्लेटीहेलमिन्थीस से लेकर कॉर्डेटा तक ही एग्जाम्पल बॉडी कैविटी में हम लोग पढ़ेंगे। अब हम बात करेंगे जो सिलोमेट्स होते हैं जिसमें ट्रू बॉडी कैविटी है, तो उसका जो है कैसे फॉर्मेशन होता है। तो यहाँ पे देखिए उसके बेसिस पर हम लोग देखते हैं कि दो टाइप के सीलो, Coelom देखते हैं, दो टाइप के बॉडी कैविटी देखते हैं। एक होता है साइजोसिलोम और एक होता है इंट्रोसिलोम। अब साइजोसिलोम क्या है, देखिए इसमें जो मेसोडर्म है ना उसका स्प्लिटिंग होगा। तो आप इसको इस तरीके से याद रख सकते हैं यस और यस के बेसिस पर कि साइजोसिलोमेट में क्या होगा, मेसोडर्म स्प्लिट हो गया, ठीक है। इंट्रो इंट्रोसिलोमेट में क्या है कि देखिए यहाँ पे क्या होगा, आउटग्रोथ होगा। किसका होगा, मेसोडर्म का क्या होगा, आउटग्रोथ होगा। तो यहाँ पे जो भी बॉडी कैविटी बनेगा वो मेसोडर्म के आउटग्रोथ से बनेगा। तो ये किसमें होगा, इकाइनोडर्मेटा, हेमिकॉर्डेटा, कॉर्डेटा में होगा। तो देखिए हम लोगों ने पढ़ा था कि जो है सिलोमेट्स में का एग्जाम्पल कहाँ से कहाँ तक था। जैसे सिलोमेट्स में सीडोसिलोमेट में एस्केलमेंथिस था, इसका एग्जाम्पल कहाँ से हो जाएगा, इसका एग्जाम्पल एनिलिडा से लेकर कॉर्डेटा तक। अब ये जो एनिलिडा से लेकर कॉर्डेटा तक है इसको जो है हमें दो पार्ट में डिवाइड कर देना है। तो ये देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, देखिए फिलोम आ गया, तो आप इसको इस तरीके से याद रखिएगा, zero one two, zero one two, ये सिलोमेट का एग्जाम्पल है। अब ये देखिए जीरो वन टू क्या, देखिए अगर मैं आपसे पूछूं कि लार्जेस्ट फाइलम कौन सा है तो आप बोलेंगे आर्थ्रोपोडा। सेकेंड लार्जेस्ट अगर पूछेंगे तो आप बोलेंगे मोलस्का। तो आर्थ्रोपोडा पहले क्या आता है, एनिलिडा आता है, तो आप कहेंगे कि जो है एनिलिडा को हम जीरो दे दे रहे हैं और आर्थ्रोपोडा को वन टू दे दे रहे हैं, क्योंकि आर्थ्रोपोडा पहले एनिलिडा आ रहा है। अब यहाँ पे हम देखेंगे ये हो गया वन टू हो गया, अब बाकी जो बचा वो क्या हो गया, इंट्रोसिलोमेट हो गया। तो फिर अभी इसका ट्रिक का आगे हम और इस्तेमाल करेंगे जो ये जीरो वन टू का है, तो फिर दो जगह इसका एग्जाम्पल याद करवाएंगे आपको।